गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हमने 10.1 एक्सरसाइज के ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन कर लिए, सिर्फ फिफ्थ और सिक्स्थ रहता है, दोनों सिमिलर हैं। मैं आपको फिफ्थ करा रही हूँ, आप सिक्स्थ खुद से कर लेना, अगर कोई क्वेरी हो तो आप मुझसे पूछ लेना बाद में, ठीक है, बट दोनों सिमिलर हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या है fifth question? Two wrenches of pitches P and P dash whose axis at a distance two A from each other. देखो मैं आपको पहले रफ फिगर बना के दिखा रही हूँ। ये एक पिच है, ठीक है, टू ए डिस्टेंस पे दूसरी पिच है, मान लेते हैं ये यहाँ से लेके यहाँ तक की कोई डिस्टेंस टू ए हमने मान ली, इस पे दूसरी पिच है जो कि क्या नाम दी, दो पिच कौन कौन सी दी हुई है, पी, ठीक है स्टूडेंट्स, दूसरी पिच क्या है, पी डैश है। तो फिगर में देखिए ये पी डैश अगर मैं इसको ऐसे बनाती तो ये इसी के पैरेलल हो जाती, तो वो एक इसका स्पेसिफिक केस, केस होता। तो पिच दूसरी हम कुछ ऐसे बना रहे हैं, वैसे ऐसे है, जैसे मेरा पेन है ना ऐसे है ये, तो हम इसको यहाँ तो ड्रॉ नहीं कर सकते थे, इसलिए हमने प्लेन पे ड्रॉ करने के लिए इसको ऐसे बना दिया। तो ये दूसरी पिच क्या है, पी डैश है, ठीक है, और ये डिस्टेंस कितनी है, टू ए। आगे देखिए statement, have a resultant wrench of pitch omega whose axis intersect the shortest distance between the axis of given wrenches at a distance xi from its middle point. देखिए स्टूडेंट्स, ये मान लेते हैं यहाँ कोई मिडल पॉइंट है, ठीक है, यानी सी पॉइंट पे सी से ए सी डिस्टेंस भी ए हो गई और सी बी डिस्टेंस भी ए हो गई, क्योंकि टोटल डिस्टेंस कितनी है, टू ए है, और ये मिड पॉइंट है तो ये भी ए और ये भी ए। लेकिन उन्होंने बोला है जो रिजल्टेंट इस पी और पी डैश का जो रिजल्टेंट रेंच होगा वो कहाँ लाई कर रहा है, इस मिडल पॉइंट से जाई डिस्टेंस पर। मान लो मैंने यहाँ कहीं पॉइंट ओ या कुछ भी कंसिडर कर लो, मैंने मान लो इसको ओ कंसिडर कर लिया, ठीक है, तो ये यहाँ से इतनी डिस्टेंस क्या है, जाई, इस पे लाई कर रहा है इनका रिजल्टेंट जिसकी पिच क्या है, ओमेगा, ठीक है। अब अगर मुझे यहाँ से डिस्टेंस पता करनी है ए ओ कितनी बन जाएगी, A minus xi, A O distance क्या हो जाएगी, ए माइनस जाई, क्योंकि ये पूरी ए है, ये जाई है, तो ये कितनी हो जाएगी, ए माइनस जाई। और ओ से बी तक की पता करनी हो तो ओ सी कितनी है, जाई, और सी से बी ए, तो ओ बी हो जाएगी ए प्लस जाई, ठीक। यही बोला था students, xi from its middle point. Prove that the angle between the given wrenches. अब हमें ये प्रूव करना है, यानी दोनों रेंचेस के बीच में एंगल, यानी देखो ये पिच पी थी और इसके अगर मैं पैरेलल बना लूँ ये एक्सिस, तो ये दो मान लेते ये भी पी है, तो मेकिंग एन एंगल थीटा, तो हमें ये एंगल निकालना है, that is making an angle, हमें टेन थीटा निकालना है, ठीक है। देखिए स्टूडेंट्स ये हमारी फिगर है, ये वही एक्स वो जो मैंने बनाया था पिच पी के लिए ये दी हुई है। इंटेंसिटी फोर्स की कितनी ले ली? आर वन और अगर हमें जब पिच दी होती है तो हम कपल लिख सकते हैं। कपल किससे डिनोट करते हैं? के से K is equal to P by R अब यहाँ पे हमें पिच एक पी दी हुई, एक पी डैश दी और कपल लिख लेते हैं दूसरा तो के कपल कितना हो जाएगा? सॉरी स्टूडेंट्स पिच का फॉर्मूला होता है K by R P is equal to K by R तो अब पी इंटू आर हो जाएगा कपल के लिए पी इंटू आर वन क्योंकि फोर्स की इंटेंसिटी कितनी है? R one P R one और यहाँ पे जो लिया, ये पी आर टू इंटेंसिटी ली है और यहाँ की पिच पी डैश थी तो कपल क्या बन जाएगा? पी डैश आर टू ठीक है? और यहाँ इस पे ये मिडल पॉइंट है, इससे जाई डिस्टेंस पे रिजल्टेंट था आर हम फोर्स ले लेते हैं आर और पिच थी ओमेगा तो हमारी कपल क्या बन जाएगा? ओमेगा आर ठीक है स्टूडेंट्स अब अगर मुझे ये पॉइंट पे पता करना है पॉइंट क्या होंगे कोऑर्डिनेट तो ये जेड एक्सिस है जेड एक्सिस है तो एक्स वाई ज़ीरो ज़ीरो और जेड पॉइंट क्या है, ये डिस्टेंस कितनी है ओरिजन से ए माइनस जाई तो ये कोऑर्डिनेट हो जाएँगे। ऐसे ही बी के कोऑर्डिनेट क्या हो जाएँगे, ये भी जेड एक्सिस पे ज़ीरो ज़ीरो लेकिन ये ओरिजन से इस साइड है तो ये नेगेटिव में जाएगा। माइनस ऑफ ये डिस्टेंस कितनी है वो भी मैंने अभी आपको बताया ए प्लस जाई तो ये कोऑर्डिनेट ये हो गए, ठीक है। ये एक्स एक्सिस ये जेड एक्सिस पे बने हुए हैं और ये इसके, इनके परपेंडिकुलर हमने ये ऐसे ये वाला क्या ले लिया, वाई एक्सिस, ठीक है। अब हमें निकालना है angle, making an angle theta जो ये बना हुआ है ये हमें फाइंड आउट करना है, दैट इज टेन थीटा हमें यहाँ फाइंड आउट करना है। देखिए स्टूडेंट्स कैसे करेंगे। L M N be the direction cosines of R comma omega R, ठीक है, यानी आर और ओमेगा आर यानी जो रिजल्टेंट रेंच है इसके डायरेक्शन कोसाइंस हमने लेट किए हैं खुद से, L M N be the direction cosines of resultant wrench, ठीक है। इनकी जब नीड होगी हम इनको यूज़ कर लेंगे। अभी पहले हमें कंपोनेंट्स निकालने हैं, पहले फोर्स आर वन के कंपोनेंट निकालो स्टूडेंट्स। ये एक्स एक्सिस के अलोंग है तो वाई और जेड पे जीरो हो जाएगा, तो आर वन के कंपोनेंट हो जाएँगे आर वन जीरो जीरो क्योंकि एक्स एक्सिस के अलोंग है आर वन. सिमिलरली अब are to के कंपोनेंट निकालेंगे, are to के कंपोनेंट एक्स एक्सिस के अलोंग में थीटा बना रहा है तो क्या बन जाएगा R one R two cos theta, और वाई एक्सिस ऐसे होगा यहाँ पे ऐसे, तो परपेंडिकुलर होगा वो इसके, तो R two sine theta Y axis के अलोंग। हमें पता है जब परपेंडिकुलर होता है तो साइन थीटा आता है और जिसके साथ वो थीटा बनाता है वो कॉस थीटा आता है, और जेड एक्सिस का क्या हो जाएगा जीरो। ये हमने आर वन और are to के कंपोनेंट्स लिख लिए, ठीक है स्टूडेंट्स। और रिजल्टेंट जो है हमारा, रिजल्टेंट जो रेंच है उसमें आर क्या है, आर के कंपोनेंट निकालने के लिए क्या है, हमें फोर्स पता है आर, और जब हमें कम डायरेक्शन कोसाइंस पता होते हैं तो हम इजीली कंपोनेंट निकाल सकते हैं। तो आर के कंपोनेंट क्या आ जाएंगे, R L, R M, R N. Force को डायरेक्शन कोसाइन से मल्टीप्लाई करने पे हमारे पास कंपोनेंट आ जाते हैं। तो हमने आर वन के कंपोनेंट निकाल लिए, are to के निकाल लिए, और ये रिजल्टेंट रेंच जो था इसमें जो फोर्स है इसके, इसके कंपोनेंट निकाल लिए। ठीक है स्टूडेंट्स, अब एक्स एक्सिस के अलोंग क्या हो गया, फोर्स के component R one plus R two cos theta is equal to R L, ठीक है, और वाई एक्सिस के along zero plus R two sine theta is equal to R M, और जेड एक्सिस के अलोंग तो ज़ीरो है ही। ठीक है, तो व-, फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन, ये तो हमने फोर्सेस को किया, उनके कंपोनेंट निकाल लिए। अब मोमेंट के निकालने पड़ेंगे। मोमेंट देखो स्टूडेंट्स, are one का भी निकलेगा, are to का भी निकलेगा, पी आर वन के भी मोमेंट निकलेंगे, पी डैश are to का भी मोमेंट निकलेगा। ठीक है, और इसके ओमेगा are के मोमेंट हम कंपोनेंट जो है वो हम इजीली निकाल पाएंगे क्योंकि हमारे पास डायरेक्शन कोसाइंस है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले moment of couple R one, अब कंपोनेंट निकाल रहे हैं आर वन के मोमेंट के। देखो एक्स एक्सिस पे है ये तो पी आर वन, अगर एक्स एक्सिस पे है और इसके पॉइंट क्या है यहाँ से zero zero A minus I, और आर वन के कंपोनेंट क्या आ गए थे फोर्स के, आर वन जीरो जीरो। अब कपल का मोमेंट मैंने आपको सिखाया ही था, I cap J cap K cap, point है zero zero A minus I और फोर्स के कंपोनेंट। इसको सॉल्व करोगे तो मेरे पास यहाँ आर वन के मोमेंट के कंपोनेंट क्या आ गए, zero, R one into A minus I और जीरो। ठीक है, सिमिलरली आप फोर्स are to के कंपोनेंट निकालेंगे मोमेंट के। देखो पॉइंट क्या है यहाँ पे, zero zero minus of A plus I, ठीक है, और are to के फोर्स के कंपोनेंट ये हैं, तो are to force के मोमेंट के कंपोनेंट क्या निकलेंगे, I cap J cap K cap point है और फोर्स के कंपोनेंट है, इसको सॉल्व कर लेना तो ये R two sine theta A plus I minus R two cos theta A plus I zero. ठीक है, ये कंपोनेंट ऑफ मोमेंट आ गए आर वन के और are to के। अब हमारे पास किसके, पी आर वन का भी चाहिए, P R one X axis पे है तो ये क्या हो जाएगा पी आर वन, और वाई और जेड का क्या हो जाएगा जीरो जीरो। ठीक है, देखिए students, component of moment P R one, P R one zero zero. अब पी डैश are to का देखो, पी डैश are to का एक्स एक्सिस के अलोंग तो क्या आ जाएगा P dash R two cos theta, क्योंकि इसके साथ थीटा बना रहा है। वाई एक्सिस के अलोंग क्या आ जाएगा, क्योंकि वो इसके परपेंडिकुलर है, P dash R two sine theta, और जेड एक्सिस का क्या आ जाएगा जीरो। तो P dash R two cos theta, P dash R two sine theta zero. ठीक है, रिजल्टेंट कपल, अब यहाँ पे जो ये है कपल ओमेगा आर है, डायरेक्शन कोसाइंस पता होते तो कंपोनेंट हम इजीली निकाल सकते हैं, तो omega R L, omega R M, omega R N. ठीक है, ये हमारे रिजल्टेंट कपल के कंपोनेंट निकल गए, R omega L, R omega M, R omega N. ठीक है, अब हम कंबाइन कर लेते हैं इनको।
एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अलोंग ले लेते हैं। देखो स्टूडेंट्स, आर वन की कंपोनेंट के मोमेंट, मोमेंट के कंपोनेंट क्या आए थे, zero, R two X along X axis, और इसका अलोंग एक्स एक्सिस आया R two sine theta A plus I. P R one का आया है P R one X axis के अलोंग, और पी डैश are to का पी डैश are to, सबको ऐड कर दो, is equal to resultant couple along X axis कितना है आर ओमेगा एल, ठीक है। Along X axis R omega L is equal to, ये सबको ऐड कर दिया, this is the equation number three. Similarly Y axis के अलोंग करेंगे R omega M is equal to this, और जेड एक्सिस के अलोंग तो जीरो ही हो जाएगा, ठीक है। Equation number three and four. अब इक्वेशन नंबर वन में देखो आर एल है, आर एल की value R one plus R two cos theta, और इक्वेशन नंबर थ्री में भी स्टूडेंट्स are into L आ रहा है, तो यहाँ इन दोनों इक्वेशन से मुझे आर एल को क्या करना है, एलिमिनेट करना है। तो मैं फर्स्ट इक्वेशन, इक्वेशन से आर इंटू एल की वैल्यू निकाल के यहाँ पुट कर दूँ, R one plus R two cos theta into omega minus P R one is equal to P dash R two cos theta plus R two sine theta of A plus I. बस आर वन को एक साइड रखा, are to को एक साइड ले गए। This is the equation number five. Similarly equation number four and जो इक्वेशन नंबर टू है वहाँ पे आर एम की वैल्यू है, तो यहाँ से आर एम को एलिमिनेट करेंगे, वहाँ पे आर एम की वैल्यू है are to sine theta, ठीक है। यहाँ पुट करना आर इंटू एम की value into omega is equal to ये सब एज it is, ठीक है। यहाँ भी आर वन को एक साइड रखो, बाकी सब are to को उधर ले जाओ, शिफ्ट किया हुआ है। This is the equation number six. अब आर वन और are to को क्या, अब थोड़ा बस कैलकुलेशन है, हमें टेन थीटा निकालना है। ये हमने रिजॉल्व अगर किसी बच्चे को अगर करने आ जाते ना, उसके बाद जस्ट कैलकुलेशन होती है स्टूडेंट्स। अब हमें टेन थीटा निकालना है, तो उसके लिए अब हमें काम करना पड़ेगा। ये equation number five, this is equation number six, दोनों को क्या कर दो डिवाइड, ताकि हमारे आर वन और are to तो क्या हो जाए, एलिमिनेट हो जाए। डिवाइड करेंगे तो आर वन are to यहाँ से कैंसिल हो जाएंगे, ये इक्वेशन बनेगी, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करके ये आ गया। ये बस जस्ट स्टूडेंट्स साइन थीटा की टर्म से एक साइड कर ली और कॉस थीटा की टर्म से एक साइड कर ली, क्योंकि हमें क्या बनाना है टेन थीटा, तो कॉस थीटा को इसके डिवाइड में ले जाओ और इसको इधर ले जाओ, तो tan theta is equal to this. बस कैलकुलेशन है स्टूडेंट्स, ये हमारा टेन थीटा की वैल्यू यही हमें प्रूव करनी थी, आ जाएगी। ठीक है स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर फाइव मेरी तरफ से कंप्लीट हो गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स बिल्कुल सिमिलर ऐसा ही है, आप लोग इसको ट्राई कर लेना। और ये अब हमारा चैप्टर टेन कंप्लीट हो चुका है। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में इलेवन चैप्टर स्टार्ट करेंगे। ओके।